Hello friends, welcome back to our YouTube channel ज्ञान का पिटारा। तो पिछली वीडियो में हमने, हम अपने QUADRATIC EQUATIONS वाले चैप्टर के बारे में पढ़ रहे थे, तो अब हम उसी चैप्टर को आगे को कंटिन्यू करते हैं, एक्सरसाइज 4.4। और ये जो एक्सरसाइज है ये इस चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे पहले मैंने आपको जो जो भी पढ़ाया था आपको वो सब समझ में आया होगा। तो अब हम अपनी लास्ट एक्सरसाइज की ओर बढ़ते हैं कि हमें लास्ट एक्सरसाइज में किस टाइप के फॉर्मूले यूज करने पड़ेंगे और हमें इस एक्सरसाइज में क्या-क्या यूज करना है और हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव मतलब कि एग्जाम बेसिस से हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम जल्दी से शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है। और अगर आप बताएँगे कि आपको कहीं पर क्या दिक्कत है और आपको वीडियो कैसी लग रही है तो हमें भी अच्छे, हमें भी मोटिवेशन मिलती है कि हम आपके लिए और अच्छे से वीडियो लेके आए। तो चलिए अब हम वीडियो, वीडियो में पढ़ाई करना शुरू करते हैं। ठीक हो गया। तो आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि क्या कहते हैं कि हम जो QUADRATIC EQUATION है उसके रूट्स कितने टाइप के होते हैं। मतलब जब हमने पढ़ा था कि QUADRATIC EQUATION का फॉर्मूला क्या होता है, मैं यहाँ पर आपको लिख के बताता हूँ। QUADRATIC, QUADRATIC formula, QUADRATIC formula क्या होता है, QUADRATIC formula क्या होता है, मैंने आप सब आपको सब सबको आपको बताया हुआ था कि minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, this is our QUADRATIC formula. तो मैंने आपको बताया था कि यह हमारा QUADRATIC formula होता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये फॉर्मूला याद होगा। ठीक हो गया नहीं दोस्तों। तो उसके बाद अब हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर। तो जो हमारा QUADRATIC formula है हमने ये पढ़ा। अब हम कैसे नहीं पता चलेगा कि हमको जो इक्वेशन है उसके रूट्स हैं कि नहीं है। तो यहाँ पर हमारे पास तीन कंडीशन होती हैं, पहली, दूसरी और तीसरी। अब मैं आपको बताऊँगा तीसरी कंडीशन क्या होगी। जो हमारा ये b square minus four a c होता है ना दोस्तों, जो समझ रहे होगे, जो ये b square minus four a c होता है, जब ये b square minus four a c जब जीरो के बराबर होता है तब हमारे टू इक्वल रूट्स आते हैं। मतलब रूट से टू इक्वल रूट्स मतलब हमारे रूट्स एग्जिस्ट करते हैं। ठीक हो गया। और सेम कंडीशन एक और लिखता हूं मैं, जब b square minus four a c जब हमारा जीरो से छोटा हो, यानी कि जब हो माइनस वन हो इसकी वैल्यू, मतलब माइनस वन क्या होता है, जीरो से छोटा होता है, तो जब तो यहाँ पर क्या होगा कि roots does not exist, doesn't exist, जब आप बताइए कि ये b square minus four a c zero से छोटा है मतलब ज़ीरो से छोटा कितना भी हो सकता है minus one minus two minus one point one भी ना हो या माइनस ज़ीरो पॉइंट वन भी क्यों ना हो, वो ज़ीरो से छोटा ही होता है। तो आप root minus zero point one निकाल सकते हैं। नहीं निकाल सकते तो मैंने आपको बताया था कि जो ये अंडर रूट माइनस वाला होता है, ये आप हाईएस्ट क्लासेस में जाके पढ़ेंगे तो ये अभी आपके काम की चीज़ नहीं है। तो जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा जहाँ पर b square minus four a c या क्या होगा माइनस वन माइनस टू और कुछ भी होगा तो वहाँ पर हमारे क्या होंगे रूट्स डजेंट एग्जिस्ट करेंगे। ठीक है? और अब अब आप ये मत कहना कि आपको ये b square minus four a c कैसे निकालेंगे। हम जब एक इक्वेशन ले लेते हैं x square plus b x plus c is equal to zero इस इक्वेशन से हम इस फॉर्मूले को निकाल लेते हैं। ये तो सबको आता ही है, ठीक है? अब हम थर्ड और लास्ट कंडीशन लेते हैं जो हम आज अपनी वीडियो में पढ़ेंगे। B square minus four a c जब ज़ीरो से बड़ा हो, तब रूट एग्जिस्ट करेंगे। रूट्स एग्जिस्ट एग्जिस्ट करेंगे बट बोथ डिफरेंट मतलब दोनों अलग अलग रूट्स होंगे। जैसे हमने इस वाले में कहा था रूट्स होंगे तो या तो वन कॉमा वन ही रूट्स होंगे, या तो minus two comma minus two roots होंगे, बाकी अलग अलग होंगे, ठीक हो गया। और इसमें जो हमारे रूट्स होंगे वो होंगे वन कॉमा टू इस टाइप के होंगे, या फिर टू कॉमा वन इस टाइप के होंगे, माइनस वन कॉमा टू, ये हमारे अलग अलग रूट्स होंगे, ठीक हो गया दोस्तों। अब जो है हम अपने जो एक्सरसाइज है इसके मेन टॉपिक या फिर मेन क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जिसमें हमारा एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है two x square minus three x plus five, two x square minus three x plus five is equal to zero. हमें इसमें पता करना है कि जो हमारे जो इस इक्वेशन के रूट्स हैं या नहीं है, अगर रूट्स हैं तो वो कौन कौन से हैं। तो हम यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे सॉल्यूशन। अब हम इसके रूट्स निकालते हैं फटाफट से। चलो अब हमने बता ही रखा है कि कैसे करते हैं। सबसे पहले क्या लिखेंगे, comparing this with, comparing this equation with a x का square plus b x plus c is equal to zero, ठीक हो गया। तो यहाँ पर ए क्या है हमारा टू, देखो ये ए, और बी कितना है माइनस थ्री, और सी कितना है ये हो गया फाइव। तो अब हम निकालेंगे b square minus four a c की value. B square minus four a c की वैल्यू कितनी है, माइनस थ्री का square minus four into a कितना है टू और सी कितना है फाइव। तो हो जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, माइनस फाइव टू जा टेन, टेन फोर जा फोर्टी। देखो अब ये कितना आ गया माइनस थर्टी वन। अब हमारे यहाँ पर b square minus four a c की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस थर्टी वन। तो यहाँ पर क्या है हमारे इस इक्वेशन के रूट्स एग्जिस्ट नहीं करेंगे। तो अब हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, यहाँ पर लिख देंगे here b square minus four a c जो है हमारा इज स्मॉलर देन ज़ीरो, मतलब हम वाली कंडीशन लिख देंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे therefore roots of equation, जो ये इक्वेशन हमारी गिवन है two x square minus three x plus five is equal to zero does not exist लिख देंगे या फिर डू नॉट एग्जिस्ट आप लिख सकते हैं। अब अगर कोई हिंदी मीडियम वाला बच्चा देख रहा है तो अगर मैं उसको बता दूँ तो ये इसमें बस मैं जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश में लिख रहा हूँ, जो भी हिंदी मीडियम वाला बच्चा देख रहा है उसे घबराने की कोई जरूरत नहीं है। तो वो बस कह सकता है कि जब हम जो ये ये वाली इक्वेशन है इसको हम जब इस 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 इक्वेशन के साथ कंपेयर कराते हैं तो जो हमारा a equal to two b equal to minus three और सी इक्वल टू फाइव आ जाता है। फिर अब हम b square minus four a c इसकी जगह रख देते हैं। फिर ये मल्टीप्लाई और जो स्क्वायर स्क्वायर करना आता है ये स्क्वायर मतलब वर्ग होता है इसका, और एक गुणा भाग करना तो सभी को आता है। फिर जोड़ घटाना किया तो हमारा आया माइनस थर्टी वन, जब b square minus four a c से छोटा, जो जीरो से छोटा है, ये यहाँ पर देख लो ये minus thirty one is is smaller than zero. जो बड़ा होता है, जो बड़ा होता है उसकी तरफ चिड़िया की चोंच खुली रहती है, इसको चिड़िया की चोंच कहते हैं, ऐसे चिड़िया की चोंच खुली रहती है। और अगर माइनस थर्टी वन बड़ा होता तो इसकी, अगर थर्टी वन होता तो ये ऐसा होता, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है तो ये ऐसा है, ठीक है। इसको भी लिख के आना, तो ये आपका एक इक्वेशन होगी। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि roots of this equation does not exist, ठीक हो गया दोस्तों। अब हम ऐसे ही कुछ और क्वेश्चन से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, तो चलिए अब हम उन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक हो गया दोस्तों। तो चलो अब हम आपकी एक्सरसाइज का एक और क्वेश्चन उठा के देख लेते हैं, जिसमें अब हम कोशिश करने की कोशिश करेंगे। अब हम एक जैसे एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, जैसे हो गया एक क्वेश्चन मैं ले लेता हूँ थ्री एक्स स्क्वायर, ये स्क्वायर है, minus four root three x, four root three x plus four is equal to zero, ठीक हो गया। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है, तो हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सॉल्यूशन वही करेंगे, सबसे पहले कंपेयरिंग विथ, ठीक हो गया दोस्तों, आपको आ रहा होगा समझ में। ये देखो अब हम लिखेंगे comparing with equation a x square plus b x plus c is equal to zero. तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पर ए इक्वल टू थ्री आ गया, b equal to minus four root three आ गया और सी फोर आ गया। तो हमारी जो अब, अब हम क्या निकालेंगे, b square minus four a c की वैल्यू कितनी होगी, माइनस फोर रूट थ्री का whole square minus four into a की जगह थ्री हो गया और सी की जगह फोर हो गया। तो फोर का, फोर का स्क्वायर कितना होता है, ये देखो हम ऐसे लिख सकते हैं इसको फोर इंटू रूट थ्री और फोर इंटू रूट थ्री, क्योंकि माइनस इंटू माइनस तो प्लस हो गया, ठीक हो गया। और फोर फोर जा सिक्सटीन और सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट। अब ये मल्टीप्लाई करना तो और टेबल करना तो सभी को आती होंगी भाई, ठीक हो गया दोस्तों।
फोर जा सिक्सटीन सिक्सटीन जा फोर्टी एट हो गया। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे? फोर फोर जा सिक्सटीन और अंडर रूट के अंदर थ्री इंटू थ्री लिख देंगे माइनस फोर्टी एट। मैंने आपको फिर से बताया है कि जब अंडर दो सेम होते हैं तो उनमें से एक कॉमन बाहर आ जाता है स्क्वायर रूट टाइप का। ठीक हो गया? तो sixteen into three minus forty eight तो ये हो गया forty eight minus forty eight. इसका मतलब हमारा जो b square minus four a c क्या आ गया? ज़ीरो आ गया। इधर देखो, अब हमारी कंडीशन क्या बन रही है? मैंने अभी आपको बताया था, इसकी कंडीशन क्या है? जब b square minus four a c होगा, तब क्या होंगे? टू इक्वल रूट्स होंगे। तो हम यहाँ पर भी वही वाली इक्वेशन करेंगे। ठीक हो गया दोस्तों? अब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे therefore it has two equal roots. समझ गए होंगे सब? दो टू इक्वल रूट्स क्यों आएँगे? क्योंकि यहाँ पहले पहले लिखेंगे यहाँ पर, पहले इसी के आगे लिख देंगे रूट्स एग्जिस्ट। आप सीधे लिख देना, जहाँ पर ऐसा होगा वहाँ पर लिख देंगे हम रूट्स एग्जिस्ट, और जहाँ पर रूट्स एग्जिस्ट नहीं करेंगे हम सीधे लिखेंगे पहले रूट्स डज नॉट एग्जिस्ट. जब रूट्स एग्जिस्ट करें तभी तो हमको पता चलाना है कि उसके दो इक्वल रूट्स हैं, तो आप पहले लिखेंगे रूट्स एग्जिस्ट, उसके बाद लिखेंगे it has two equal roots. ठीक हो गया दोस्तों? अब इसके बाद हम क्वेश्चन को सॉल्व करने के सॉल्व करते हैं आगे को, फिर हम लगाएँगे QUADRATIC फॉर्मूला। अब जल्दी से जिसको QUADRATIC फॉर्मूला आता है वो अपने मन में फटाफट बोले, फटाफट फटाफट। यहाँ पे क्वाड जैसी मैंने यहाँ पर QUADRATIC फॉर्मूला लिखा है, जिसको आता है वो खुद ही लिख ले इसके आगे। ठीक है? अब जिसको जिसको याद होगा उसने लिख लिया होगा। अब इसके आगे मैं लिख लेता हूँ, वो होता है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ठीक हो गया। अब हमने देखो, हमने ऊपर निकाली थी ए की वैल्यू कितनी आई थी, थ्री, बी की वैल्यू आई थी माइनस फोर रूट थ्री, और हमारी सी की वैल्यू आई थी फोर। ठीक हो गया। अब ये कहाँ पर से आई थी पूछेंगे तो लोग, ये देखो, ये हमने जब मेन इक्वेशन को इस इक्वेशन से कंपेयर कराया था तो हमारी जो इक्वेशन आई वो ये आई थी। ठीक हो गया दोस्तों, अब समझ में आ रहा होगा सबको। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा सा समझना है कि फॉर्मूला कैसे लगाते हैं, बस ये समझना है। ठीक हो गया। अब हम इसके रूट से निकालेंगे x equal to minus b की जगह क्या रहेंगे, minus four root three minus minus four root three plus minus, अब b square minus four a c की जगह पूरा रखने के बजाय हमें अब, अब भी निकाल रखी कितनी वैल्यू आ रही है, जीरो, तो हम यहाँ पर लिख देंगे सीधे zero upon two into a की वैल्यू कितनी है, देखो थ्री है, तो ये हो जाएगा थ्री। ठीक है, अब हम करेंगे x equal to minus minus plus four root three, अब प्लस माइनस जीरो, ये तो सब जीरो हो जाएगा तो हम कुछ नहीं लिखेंगे उसको। ठीक हो गया, अपॉन लिख देंगे हम टू इंटू थ्री, अब टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो हो जाता है two root three upon three. अब हम जब हम रेशनलाइज करेंगे ऊपर नीचे, रेशनलाइज बोले तो आपको पता होगा रेशनलाइज का मतलब क्या होता है, जब सेम नंबर से ऊपर और नीचे दोनों जगह मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक हो गया, अब हम वही करेंगे हम्म, ये जो रूट थ्री अपॉन थ्री है, हमने मान लिया कि हमने रूट थ्री से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर लिया। ठीक हो गया दोस्तों? तो ये जो ये रूट थ्री से एक रूट थ्री कट गया, ठीक, पर बात भी वही बन रही है। चलो हम इसको रेशनलाइज ना करके सीधे से कर लेते हैं। ठीक हो गया, एक्स इक्वल टू ये हो जाता है, ये होता है two root three upon three. आप अगर पेपर में इतना ही लिख के आएँगे ये भी बिल्कुल सही है, ये भी बिल्कुल सही है, ये याद रखना। या तो मैं और करके कर देता हूँ x equal to two upon root three, ये जब हम इस रूट थ्री से इस रूट थ्री को काटेंगे, ये कैसे हुआ मैं यहाँ पर करा देता हूँ। देखो ये two root three upon three था, हमने नीचे वाले को लिख दिया two root three upon root three into root three, तो एक रूट थ्री एक रूट थ्री कट गया। अगर आप एग्जाम में याला को ये लिख के आते हैं इतना भी सही है, अगर आप थोड़ा सा एक लाइन बढ़ाना चाहें ये भी लिखेंगे तब भी सही है। इसमें कोई मतलब आपको ये डरना मत कि हमारा क्वेश्चन गलत होगा, नहीं, क्वेश्चन गलत नहीं होगा, आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही है, क्योंकि आपने ऊपर से पूरी मेथड सही लगाई है और आपने पूरा क्वेश्चन सही तरीके से सॉल्व किया है। तो आप इस तरीके से पेपर में क्वेश्चन को सॉल्व भी कर सकते हैं। तो ठीक हो गया दोस्तों। तो अब हम इसका जो लास्ट लाइन है दे, दे, लिख देते हैं, देयरफॉर क्या हो जाएगा, roots of equation three x square minus four root three x plus four equal to zero are two root three upon three comma two root three upon three. अब आप कहोगे कि यार ये मैंने दो बार क्यों लिख दिया, क्योंकि जब भी हम ऐसे क्वाड्रेटिक, ये QUADRATIC EQUATIONS को सॉल्व करते हैं तो उसमें इसकी जो हाईएस्ट पावर कितनी है वो है टू स्क्वायर, इसका मतलब इसके दो रूट्स होंगे। और वैसे वही हमने यहाँ पर भी लिखा था it has two equal roots, तो समझ गए होंगे हमने ऐसा क्यों किया, it has two equal roots, तो हमने पूरा क्वेश्चन सॉल्व भी किया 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 और लास्ट में जब हमको आए जो एक्स इक्वल टू रूट ये वैल्यू आई तो ये दो वैल्यू आ गई। ठीक है, तो और अगर कोई लिखना और जो इस तरीके से कर रहा है तो वो यहाँ पर लिख सकता है two root three comma two root three, ये उसका आंसर हो जाएगा। ठीक हो गया दोस्तों, एक आंसर ये, एक आंसर ये, मतलब दोनों आंसर सेम है, बस इसमें क्या है कि आपको एक लाइन एक्स्ट्रा करनी पड़ेगी बस, बाकी कुछ नहीं है। यहाँ पर एक लाइन एक्स्ट्रा हो जाएगी आपकी, बाकी नीचे सब सेम होगा। तो ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेथड समझ में आई होगी। तो चलो अब हम कुछ अलग सा क्वेश्चन करते हैं। इस मेथड से अब हम जो आपके एक्सरसाइज में फर्दर जो क्वेश्चन दिए गए हैं अब उन, अब हम उनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ठीक हो गया दोस्तों। तो चलिए मैं यहाँ पर क्वेश्चन उतारता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ question, Q U E S T I O N, ये है क्वेश्चन। ठीक हो गया दोस्तों। तो अब हम लिखते हैं जो आपकी ये 4.4 में ही ये क्वेश्चन है, find the value of k। अब हमको के की वैल्यू निकालनी है किस इक्वेशन से, फ्रॉम इक्वेशन Two x square plus k x plus three is equal to zero और हमको यहाँ पर कंडीशन भी दे रखी है where it has two equal roots अब बहुत सारे बच्चों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया अब हमको यहाँ पर कौन सी मेथड यूज़ करनी है, ये समझ में आ गया होगा। कैसे सॉल्व करते हैं, वो भी हमको आ जाएगा। और जिसको नहीं आया है, वो घबराए मत। हम है बताने के लिए, हम बताएँगे, बिल्कुल बताएँगे, आपको बताएँगे। कोई समस्या नहीं होने देंगे, जहाँ पर भी समस्या होगी, हम आपका समस्या का निपटारा करेंगे। ठीक हो गया? बिल्कुल, कहीं पर भी कोई भी समस्या आती है, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमें पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं। अगर आप नंबर नहीं है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में हमारा नंबर मांग सकते हैं। हम आपकी जितने भी छोटी छोटी परेशानियाँ हम उनको दूर करेंगे। और अगर आपको चाहिए कि हम किसी अगर अलग टॉपिक पे हम आपके लिए वीडियो बनाएँ तो ज़रूर हम लेके आएँगे। बस आप हमें बता दीजिए कि सर हमें ये इस पर प्रॉब्लम है, हम बिल्कुल आएँगे। ठीक है? हम आपकी समस्याओं को यहाँ पर बिल्कुल से दूर करेंगे। और हम चाहते हैं कि आप अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कीजिए अपने बोर्ड एग्ज़ाम्स में, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। ठीक हो गया? तो अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के शुरू करते हैं। अब देखो, यहाँ पर लिखा है कि it has two equal roots मतलब हमको क्वेश्चन में ही दे दिया गया है कि जो इक्वेशन है इसके पास दो इक्वल रूट होंगे। मतलब दो इक्वल रूट होंगे कहने का मतलब क्या है? B square minus four A C जो होगा हमारा, वो ज़ीरो के बराबर होगा। खत्म। क्वेश्चन खत्म। अगर हमको इतना पता है हमारा क्वेश्चन खत्म हो गया, भाई हमको इसके आगे कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। मतलब ज़्यादा सोचना नहीं है, अब हमको बस सॉल्व करना है। ठीक हो गया? जब हम इस क्वेश्चन है two x square minus three अब लिख देंगे ऑन कंपेयरिंग अब किसी ने मैंने क्वेश्चन खत्म कहा तो सीधे इसके आगे आंसर मत लेके आना पेपर में, थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा। मतलब जो हमारा मेन टॉपिक था, हमको जितना दिमाग लगाना था, वो बस इतना ही दिमाग लगाना था कि क्या है। अब हमारा क्वेश्चन का आंसर चुटकियों में आ जाएगा भाई, थोड़ा सा, बिल्कुल आराम से। ठीक हो गया, करते हैं चलो। ये देखो ऑन कंपेयरिंग दिस इक्वेशन जो हमारी एक गिवन इक्वेशन है दिस इक्वेशन लिख दिया मैंने, आप समझ देख ही रहे हैं this equation with a x square plus b x plus c is equal to zero तो हमें क्या मिलता है? ए इक्वल टू कितना है? देखो ये एक्स स्क्वायर के साथ जो होता है ए होता है, वो होता है टू बी इक्वल टू कितना है? के इसी की वैल्यू हमको निकालनी है सी इक्वल टू कितना है? थ्री तो ठीक है, अब इन सारी वैल्यूज़ को हम इसमें रख देंगे, हम इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन नाउ ठीक हो गया दोस्तों, देखो देखो देखो, देखेंगे अब हम लिखेंगे now putting these values in equation one तो हमको ये गिवन है, हम यहाँ पर लिखेंगे, हमने ये कैसे लिखा, हमको कि हमको ये कंडीशन गिवन है। ठीक हो गया दोस्तों, ये हमको कंडीशन गिवन है, ये देखो ये लिखा है where it has two equal roots, इसका मतलब हमको कंडीशन गिवन है, तो हमने ये लिखा, पहला चीज लिखा। अब हम इसके आगे हम उसको सॉल्व करते हैं फटाफट से, चलो चलो करो शुरू करते हैं।
बी की जगह क्या रख देंगे हम? के का स्क्वायर माइनस फोर ए की जगह कितना आएगा? टू क्योंकि टू है, और सी की जगह कितना आएगा? Three is equal to zero ये इंटू में होगा, ठीक है? गलती मत करना पेपर में आराम से। K square minus four into two जा eight eight into three equal to zero तो k square minus twenty four is equal to zero हो जाएगा, ठीक है किरण मित्रों? ठीक है, देखो देखो बच्चों, देखो देखो, ये देखो k square equal to twenty four हुआ कि नहीं हुआ? हुआ, बिल्कुल हुआ। अब हो जाएगा k is equal to twenty four को हम इस अंडर रूट ट्वेंटी फोर करेंगे, ठीक है? अब हम करेंगे क्या? ट्वेंटी फोर को थोड़ा अटपटा लग रहा है, तब हम लिख सकते हम ट्वेंटी फोर का एलसीएम कर लेते हैं फटाफट से। टू ट्वेल्व जा, टू सिक्स जा, टू थ्री जा, थ्री वन जा। ठीक हो गया ये? एलसीएम करना तो सबको आता ही होगा। हाँ बिल्कुल आता होगा, सब होशियार है बच्चे आजकल, सब एक से एक है। ठीक है क्या दोस्तों? अपने आप को कभी किसी से दूसरे से कमज़ोर नहीं समझा, सब अपने आप पे होशियार है, बस थोड़ी सी मेहनत करने की ज़रूरत होती है। आप दूसरे व्यक्ति को पिछाड़ सकते हैं। मतलब मैं नहीं कहूँगा कि पीछे करो पीछे करो मतलब ये हुआ कि आप उससे खुद को इंप्रूव कर सकते हैं। ये है, मेरे पीछे करने का मतलब गलत सेंस मत लेना। मेरा मतलब ये है कि आप अपने आप को खुद को इंप्रूव कर सकते हैं। ये हो गया दोस्तों। तो चलो अब हम इसको आगे करते हैं। यहाँ पर लेंगे two into two into two into three, ये हो जाएगा दो दो हैं तो इसको एक कॉमन बाहर ले लेंगे, तो k equal to plus minus two root six. तो हमारी जो के की वैल्यू आ गई वो आ गई plus minus two root six. तो this is the value of our answer answer तो ये हो गया हमारा आंसर। तो ठीक हो गया दोस्तों, कभी भी अपने आप को क्वेश्चन देख के मत सोचो कि यार हमको नहीं आता है। एटलीस्ट क्वेश्चन को करने की कोशिश तो कीजिए। जब तक आप क्वेश्चन को करने की कोशिश ही नहीं करेंगे तब तक आपको क्वेश्चन कैसे आएगा। अब बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन बच्चे ऐसे होंगे, स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको यहाँ पर जब क्वेश्चन देखा होगा तो उनको लगा होगा यार कैसे होगा, घबरा गए होंगे। लेकिन जब उनको ये मेथड पता चली होगी कि यार ये क्वेश्चन ऐसे ऐसे हो रहा है, तो उनको लगा होगा कि यार दिस इज वेरी सिंपल, मतलब बहुत आसान है क्वेश्चन, तो हम कर सकते हैं। तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, आप सारे क्वेश्चन कर सकते हैं, बस आप थोड़ी सी मेहनत कीजिए खुद पे। मैथ एक बहुत प्यारा सब्जेक्ट है, उसको एक एक ऐसे लीजिए कि हम एक क्विज सॉल्व कर रहे हैं, तो आप अगर आप वैसे करेंगे तो आपको बिल्कुल बड़े आसान से आपके मैथ के सारे क्वेश्चन बिल्कुल प्यार से सॉल्व होते रहेंगे, ठीक है। तो चलो अब हम थोड़ा सा अगला वाला क्वेश्चन कर लेते हैं, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, जिससे आपके जो ये एक्सरसाइज है ये भी खत्म हो जाएगी, फिर हम नया चैप्टर शुरू करेंगे, ठीक हो गया। तो मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ यहाँ पर। तो ठीक है दोस्तों, अब हम इसको क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि अब ये जो क्वेश्चन है ये आपकी बुक का या फिर एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन हो सकता है। इसके बाद जो ऑप्शनल एक्सरसाइज होती है वो आपके पेपर में नहीं आती है, वो खाली ऐसे दी जाती है कि आपको कितना आता है सोचने के लिए, ठीक है। तो अब हम इस क्वेश्चन को अब हम सॉल्व करेंगे। तो जो ये क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, पहले क्वेश्चन की हम लैंग्वेज पढ़ते हैं। इसमें लिखा गया है कि is it possible to design a rectangle park. Rectangle तो जानते होंगे जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ, लेंथ और ब्रेड्थ अलग अलग होती है। Is it possible to design a rectangular park of perimeter 80, जिसका पेरीमीटर 80 दिया गया है and area 400 metre square. If if so, अगर है तो उसकी लेंथ और ब्रेड्थ हम फाइंड कीजिए। अब हम कैसे करेंगे, फिर मैंने वही कहा, कुछ लोगों को लगा होगा कि ये बहुत थोड़ा कठिन क्वेश्चन, नहीं क्वेश्चन नहीं है, बस हमको क्वेश्चन सीधे से करना है। सबसे पहले हम लिख लेंगे let Length of rectangular park. फटाफट से हम लिख लेंगे कि जो लेंथ है रेक्टेंगुलर पार्क की क्या होगी, वो हमने ले ली एल ठीक है, अगर जो हिंदी वाला, हिंदी मीडियम वाला छात्र है तो वो लिख सकता है यहाँ पर कि जो रेक्टेंगुलर पार्क है उसकी जो लंबाई है वो कितनी है। ये हो गया, फिर हम लिख लेंगे ब्रेथ ब्रेथ तो उसकी और पार्क की चौड़ाई कितनी है लिख लेगा वो, और जो हिंदी वाला है और जो इंग्लिश अंग्रेज़ी वाले हैं, इंग्लिश वाले, इंग्लिश मीडियम वाले, उनके लिए तो मैं लिख ही रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया एल इंटू बी। अब हमको गिवन क्या है, गिवन हमको दिया गया कि एरिया उनका कितना है, 400 मीटर स्क्वायर है। तो given area is equal to 400 metre square, मतलब कि रेक्टेंगल का एरिया कितना होता है सबको पता होगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है, एल इंटू बी, तो ये हो गया 400 मीटर स्क्वायर। तो ये हमारा पहला इक्वेशन हो जाएगी, ठीक होगी। और फिर उसके बाद हमको एक और चीज गिवन है, गिवन क्या है हमको, पेरीमीटर, पेरीमीटर ऑफ पार्क, हमको पेरीमीटर ऑफ पार्क कितना दिया गया 80। अब two L plus B rectangular का क्या होता है, पेरीमीटर, ठीक हो गया। तो ये हो जाएगा टू से फोर्टी जा कट गया, तो L plus B is equal to कितना हो जाएगा फोर्टी, ठीक हो गया। अब हम इसको, इसको क्या लिख सकते हैं, चलो अब हम इसको नेक्स्ट पेज में सॉल्व करेंगे। तो देखिए, तो सबसे पहले मैं लिख लेता हूँ हमारा जो पहली क्वेश्चन थी L B equal to four hundred, ये पहली क्वेश्चन थी, और जो दूसरी क्वेश्चन बन रही थी हमारी L plus B is equal to forty, ये हमारी दूसरी क्वेश्चन बन रही थी। तो देखो हमने यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर ले लेते हैं, तो हमारी एल प्लस बी थी, ये सेकेंड इक्वेशन थी, ठीक है। देखो ये, ये हमने लिखा यहाँ पर एल प्लस बी हमारी क्या है, सेकेंड इक्वेशन हो गई, ठीक है दोस्तों। अब हम जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, जो एल प्लस बी है यार, हम कहेंगे यार थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो दिक्कत हो रही है, तो हम कर लेते हैं B equal to forty minus L, ठीक हो गया। अब हम इसकी वैल्यू इस वाले में पुट करते हैं, हम लिखेंगे यहाँ पर putting values of B in equation number one. तो मैंने आपको बताया है कि आप पेपर में जितने अच्छे से जितने अच्छे से एक्सप्लेन करके लिख के आएँगे कि आपकी हर छोटी छोटी चीजें क्वेश्चन में कैसे हो रही हैं, तो आपको एग्जाम में स्कोर करने में उतनी ही ज्यादा हेल्प होगी, ठीक हो गया। तो मैं वही चीज सिखा रहा हूँ आपको, और मतलब सॉल्यूशन आप कुछ भी करें, लेकिन जब आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बिल्कुल तरीके से करके आइएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं, तो B equal to forty minus L ऊपर रखेंगे तो एल की L forty minus L equal to चार सौ, ठीक हो गया दोस्तों। तो अब हम इसको यहाँ पर लिख सकते हैं forty L minus L square is equal to four hundred. जब हम इन सबको साइड ले जाएँगे तो इस साइड जीरो बचेगा, एल स्क्वायर प्लस में हो जाएगा, minus forty L plus four hundred. तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं L square minus forty L plus four hundred is equal to zero. अब हमको ये पता करना है कि इसके रूट्स होंगे नहीं होंगे। तो मैंने आपको बताया था कि जब हम कंपेयरिंग करेंगे A X square plus B X plus C से हम कंपेयर कर रहे थे, लेकिन अब हम ये भी कह सकते हैं कि यार थोड़ा सा गड़बड़ हो रही है तो हम इसको उससे कंपेयर नहीं करते, ठीक है? तो अब हम सीधे मान लेते हैं जो इसके ए होंगे, जो एक्स स्क्वायर या फिर एल स्क्वायर के साथ जो होता है वो होता है हमारा ए मतलब वन बी माइनस फोर्टी हो जाएगा और जो सी होगा वो हमारा चार सौ हो जाएगा। अब हम आप उसको समझ गए ठीक हो गया? तो अब हम सीधे से लगाएँगे b square minus four a c is equal to कितना होता है, अब हम इसको फाइंड करेंगे। तो इज इक्वल टू क्या हमने बी स्क्वायर की जगह माइनस फोर्टी का square minus four into one into four hundred ठीक है? फोर्टी का स्क्वायर कितना? फोर फोर जा सिक्सटीन, एक ज़ीरो का है तो हमको दो ज़ीरो लगाएँगे यहाँ पर। तो फोर फोर जा सिक्सटीन हंड्रेड तो इसका मतलब ज़ीरो। इसका मतलब क्या है? B square minus four a c equal to zero है। इसका मतलब हमारे इस क्वेश्चन के रूट्स निकल रहे हैं। तो हम यहाँ पर लिख देंगे it has two equal roots. Simple सी बात है, हमारे दो इक्वल रूट आ गए। ठीक हो गया। तो हम यहाँ पर लिख देंगे, जब हम इसको सॉल्व करेंगे बाई QUADRATIC फॉर्मूला। अब सबको पता है कि QUADRATIC फॉर्मूला क्या होती है, तो हम फटाफट से लिखेंगे कि by quadratic formula. Quadratic formula क्या होता है आप सभी को पता है, minus b plus minus root b square minus four a c upon two a. अब माइनस बी की वैल्यू कितनी है, माइनस चालीस है, तो ये हो जाएगा प्लस चालीस प्लस माइनस अंडर रूट कितना आ रहा है, देखो ये b square minus four a c की वैल्यू ज़ीरो है, अपॉन टू ए की वैल्यू कितनी है वन, ये तो ये एल बराबर है, तो एल बराबर हो जाएगा फोर्टी अपॉन टू, तो हमारी यहाँ से एल की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। ठीक हो गया दोस्तों। अब हम सेम पे सेम से कर लेंगे फ्रॉम इक्वेशन टू। तो देखो देखो हमारी इक्वेशन टू क्या थी यहाँ पर, L plus B equal to forty, तो हम वही चीज यहाँ पर लेंगे, L plus B is equal to forty. हमारी एल की वैल्यू यहाँ पर आई है, कितनी आई है हमारी एल की वैल्यू दोस्तों, बीस आई है, तो twenty plus B is equal to forty, तो बी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा ट्वेंटी। ठीक है, तो हमारी एल और बी की वैल्यू कितनी है आंसर, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं length of park is equal to twenty metre and breadth B R E A D T H of park is equal to twenty metre. तो यहाँ पर जो है हमारा जो ये वाला चैप्टर है, ये QUADRATIC इक्वेशन वाला, ये भी कंप्लीट हो गया है। इस चैप्टर में आपको फटाफट से रिकॉल कराता हूँ कि इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट था आपके लिए। इसमें सबसे पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट था QUADRATIC फॉर्मूला, वो कैसे याद करना है और उससे हमें क्वेश्चन कैसे निकालने। फिर मैंने इसमें आपको बताया था कि b square minus four a c वाली जो कंडीशन से बताई थी ये इंपॉर्टेंट है, ये तीन इंपॉर्टेंट याद करनी पड़ेंगी। और क्या है कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, और आपको जो रूट्स निकालने हैं वो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद तब आए, पसंद भी आई होगी और आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो समझ में आई है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ठीक हो गया दोस्तों, तो आपसे मुलाकात होगी अब अगली वीडियो में अगले नए चैप्टर के साथ, नए नोट्स के साथ। अगर आपके पास कोई, हम्म, कोई क्वेरी है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और दो गज की दूरी मास्क है जरूरी, इसको लगाए रहें अपने जीवन में जब तक कि ये कोरोना वायरस अच्छे से चले नहीं जाता। तब सब अपना ध्यान रखें, अपने आसपास सभी का ध्यान रखें। So thanks for watching, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब शेयर लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.